हेलो दोस्तों, welcome to chapter 1। आज हम देखेंगे Introduction to Blender, जिसमें हम कवर करेंगे importance of Blender, installing Blender, Blender interface overview and basic navigation and shortcut. ये सब देखने से पहले हम एक क्वेश्चन लेते हैं, what is Blender? Blender एक पावरफुल और versatile open source three D software है जो कि एंटायर थ्री डी पाइपलाइन को सपोर्ट करता है, including modelling, rigging, animation, simulation, rendering, compositing, motion tracking and video editing. Why choose Blender जबकि मार्केट में कई सारे सॉफ्टवेयर है? सो, इसका रीज़न है free and open source. Blender एक फ्री सॉफ्टवेयर है जो कि open source licence G N U general public licence के साथ आता है। कॉम्प्रिहेंसिव टूल सेट, Blender एक wide range of tool provide करता है। एक्टिव कम्युनिटी, Blender की लार्ज और वाइब्रेंट कम्युनिटी है यूजर्स और डेवलपर की, जो कि Blender की ऑनगोइंग डेवलपमेंट में सपोर्ट प्रोवाइड करने में एंड एजुकेशनल रिसोर्स प्रोवाइड करने में मदद करते हैं। रेगुलर अपडेट्स, Blender अपने सॉफ्टवेयर को टाइम टू टाइम अपडेट करते हैं with latest feature and technology. Cross platform, Blender multiple operating system पर वर्क करता है, चाहे वो विंडोज़ हो, लिनक्स हो या मैक हो। सो, क्यों ना इस Blender जर्नी को स्टार्ट किया जाए। Blender को डाउनलोड करने के लिए हम आ गए हैं गूगल पे। गूगल पर हमें सर्च करना है, हम सर्च करेंगे Blender डॉट ओ आर जी। ये हमें डायरेक्ट Blender की वेबसाइट पर लाएगा। यहाँ पर लिखा है Blender 4.1। यहाँ से हम Blender को डाउनलोड कर सकते हैं। ठीक है, तो हम डाउनलोड पे क्लिक कर देते हैं एंड यहाँ से आप अपना ऑपरेटिंग सिस्टम सेलेक्ट कर सकते हैं। ठीक है, सो अभी हमारा विंडोज़ पर क्लिक है, मैं डाउनलोड कर लेता हूँ, जिसका साइज़ है तीन सौ सत्ताईस एम बी। सो इसके लिए आप फोल्डर सेलेक्ट कर सकते हैं जिस भी फोल्डर में इसको डाउनलोड करना चाहते हैं एंड सेव पे क्लिक। तो हमारी डाउनलोडिंग स्टार्ट हो चुकी है। तीन सौ सत्ताईस एम बी का इसको थोड़ा टाइम लगेगा। ठीक है, जब तक आप इसके फीचर्स पर जा सकते हैं। फीचर पर क्लिक करके आप Blender के फीचर के बारे में जान सकते हैं कि ये कितना पावरफुल है। इसमें कई सारी मूवी भी प्रोड्यूस हुई है, वो भी आप देख सकते हैं यहाँ पर। सो, दोस्तों ये हमारा कुछ इस टाइप से डाउनलोड हुआ है। Blender 4.1.1 वर्जन है। इसको इंस्टॉल करने के लिए हम इस पर डबल क्लिक करते हैं। छोटी विंडो खुल के आती है, हम नेक्स्ट करते हैं इस पर, I accept, next, install. So हमारी इंस्टॉलेशन कंप्लीट हो चुकी है। मैं इसको फिनिश करता हूँ और इस विंडो को कट करता हूँ। अब मैं अपने डेस्कटॉप पर आकर देखता हूँ तो मुझे यहाँ पर Blender 4.1 का आइकन दिखता है। ठीक है, और मेरे पास Blender 4.0 का भी है जो मैं इससे पहले यूज़ कर सकता था, यूज़ करता था। यानी कि आप मल्टीपल वर्जन आप एक ही पीसी में चला सकते हैं Blender के। ठीक है, सो इसको चलिए ओपन करते हैं, फाइनली लॉन्च करते हैं। मैं इसको ओपन करता हूँ।
सो, यहाँ पर दोस्तों मेरे को सबसे ऊपर एक ऑप्शन दिख रहा है इंपोर्ट एग्जिस्टिंग सेटिंग, क्योंकि मैं पहले पहले Blender 4.0 यूज़ करता था तो इसने डिटेक्ट कर लिया है, तो मैं उसकी सेटिंग भी यहाँ पे कॉपी कर सकता हूँ। हो सकता है आपको ये ऑप्शन ना दिख रहा हो तो हम यहाँ पे क्रिएट न्यू सेटिंग करते हैं। यहाँ से आप अपनी लैंग्वेज सेलेक्ट कर सकते हैं कि आप लेफ्ट Mouse बटन को यूज़ करना प्रेफर करते हैं या राइट Mouse बटन को किसी भी ऑब्जेक्ट को सिलेक्ट करने के लिए। Most of the people left he select करेंगे, ठीक है। स्पेस बार से हम क्या करना चाहते हैं, स्पेस बार से प्ले हो, यानी कि जो एनिमेशन टाइमलाइन दिख रही है, जब भी हम स्पेस बार प्ले एंटर करेंगे तो ये प्ले हो जाएगी। तो हम इसको बाय डिफ़ॉल्ट पे रहने देते हैं। और इसमें आपको थीम मिलती है कई सारी, Blender डार्क, Blender लाइट और माया की थीम मिलती है। जो भी यूज़र माया से आ रहे हैं, माया से Blender सीखने आ रहे हैं, वो माया वाले थीम को रख सकते हैं, तो उनको आसानी हो इंटरफेस को जल्दी समझने में, ठीक है। मिनिमल डार्क कई सारी मिलती है। अगर आपको आंखें ख़राब करनी है तो आप ये वाइट वाली भी रख सकते हैं, ठीक है। सो हम इसको Blender डार्क को रखते हैं एंड सेव न्यू सेटिंग पे क्लिक करते हैं। सो हर बार आप जब भी आप Blender ओपन करेंगे अगली बार से, ये आपके सामने विंडो आएगी, ठीक है, जिसमें पूछेगा new file, general, two D animation, क्योंकि टू डी एनिमेशन भी कर सकते हैं, स्कल्पटिंग, ये सारे फीचर बताएगा कि न्यू फाइल आप किससे रिलेटेड बनाना चाहते हैं। तो हम सिंपली इसके यहाँ पे कहीं पर भी लेफ्ट क्लिक कर देंगे इसको हटाने के लिए ऑप्शन को, ठीक है। सो, दोस्तों जब भी आप फर्स्ट टाइम Blender ओपन करेंगे कुछ इस टाइप का आपके सामने इंटरफेस होगा। इस इंटरफेस में आपको एक क्यूब दिखेगा बीच में और ये एक लाइन दिखेगी जिसके ऊपर ये सर्कल दिखेगा। इसको आप सिलेक्ट करते हैं लेफ्ट क्लिक से, तो बेसिकली ये लाइट है, ठीक है। ये लाइट है, थ्री डी में इसे लाइट कहते हैं। एंड ये जो हम ये जो आपको दिख रहा होगा ये कैमरा है, इसको सेलेक्ट करके आप यहाँ पर देखेंगे तो आपको कैमरा इसका नाम दिख जाएगा, ठीक है। और ये जो स्क्रीन आ रही है जहाँ पर ये क्यूब और लाइट है, इसे कहते हैं थ्री डी व्यू पोर्ट। ये थ्री डी वर्ल्ड है जिस जो कि थ्री डायमेंशनल है और एक्स वाई जेड तीन डायमेंशन है, ठीक है। और राइट में आप जाएंगे, यहाँ पर आपको एक छोटी विंडो दिख रही होगी, इसे कहते हैं आउटलाइनर। आउटलाइनर कहते हैं ये दोस्तों फोल्डर की तरह है, जैसे हमारे कंप्यूटर या मोबाइल में फोल्डर होता है जिसमें सारा डाटा रखते हैं, ऐसे ही थ्री डी व्यू पोर्ट का फोल्डर है। जो भी यहाँ पर थ्री डी व्यू पोर्ट में होगा वो हमें यहाँ पर शो होगा, ठीक है। जैसे मैं इस क्यूब पर क्लिक करता हूँ तो यहाँ पर क्यूब पर क्लिक हो जाएगा, या यहाँ यहाँ से मैं लाइट पर क्लिक करता हूँ तो यहाँ लाइट पर क्लिक हो जाएगा, ठीक है। So it's like a folder. और इस आइकन पे क्लिक करके आप इसका नाम भी जान सकते हैं। मैं इस पर क्लिक करता हूँ तो ये आउटलाइनर पे हाईलाइटेड है, यानी कि इसको आउटलाइनर कहते हैं। और इस पर क्लिक करता हूँ तो आप देखेंगे प्रॉपर्टीज़। इस टैब में आपको कई सारे ऑप्शंस मिलते हैं। यहाँ से हम प्रॉपर्टीज़ को कंट्रोल करते हैं, मटेरियल्स को कंट्रोल कर सक करते हैं, वर्ल्ड लाइटिंग को, रेंडर सेटिंग को, जितनी भी प्रॉपर्टीज़ होती है हम इस विंडो से कनेक्ट करते हैं। इसमें आपको कई सारे टैब्स मिलते हैं इसके अंडर भी, ठीक है। अधिकतर जो हमारा काम होता है वो हम यहीं से कंट्रोल करते हैं प्रॉपर्टीज़ का, ठीक है। नीचे आपको ये एक लाइन दिख रही होगी जिसमें नंबर्स लिखे हैं कुछ, और बीच में प्ले और पॉज का बटन बना है, इसे कहते हैं हम टाइमलाइन। जैसा कि हमने स्टार्टिंग में सेलेक्ट करा था, स्पेस बार से ये प्ले होने लगेगी। देखिए प्ले हो गई टाइमलाइन। अभी कुछ भी नहीं होगा क्योंकि ये एनिमेशन में यूज़ होती है। जब भी हम एनिमेट एनिमेट करेंगे आगे चल के तब हमारा इसका काम पड़ेगा। तो इसको हम पॉज कर देते हैं अभी एंड स्टार्टिंग में ले आते हैं, ठीक है। यहाँ से आप क्लिक करके देख सकते हैं टाइमलाइन।
ओके, एंड ये है हमारा व्यू पोर्ट। एंड दोस्तों इस व्यू पोर्ट को भी आप कस्टमाइज़ कर सकते हैं पूरी तरीके से। जब भी आप इन लाइंस पर जाएंगे जहाँ पर कि हमारा ये व्यू पोर्ट एंड आउटलाइनर मिल रहा है, इसके बीच में ये लाइन है, यहाँ पर आप जाएंगे तो आपको डबल साइडेड एरो दिखेगा। लेफ्ट क्लिक से आप इसका साइज़ बड़ा छोटा कर सकते हैं आप अपनी नीड के अनुसार, ठीक है। यहाँ पर मैं टाइमलाइन को बढ़ाना चाहता हूँ तो मैं इसको बढ़ा सकता हूँ या पूरा नीचे तक छोड़ सकता हूँ, ठीक है। अगर मेरे को टाइम लेना काम नहीं है तो मैं इसको इतना रख के इसको पूरा नीचे कर दूंगा, ठीक है। ऐसे हम कस्टमाइज़ कर सकते हैं और इनको हम चेंज भी कर सकते हैं। जैसे मैं चाहता हूँ यहाँ पर आउटलाइनर की जगह यहाँ पर ये जो प्रॉपर्टीज़ है ये ऊपर आए और आउटलाइनर नीचे आए। सो सिंपली हम इस आइकन पे क्लिक करेंगे, इसमें हमें सारे ऑप्शंस मिल जाते हैं जितने भी टैब्स हैं। तो अब ये आउटलाइनर पे क्लिक है, मैं इसको प्रॉपर्टीज़ पे करता हूँ तो इसमें ही हमारा प्रॉपर्टीज़ खुल जाएगा और इसका मैं साइज़ बढ़ा बढ़ाकर इसको पूरा करता हूँ एंड इसको मैं आउटलाइनर बना सकता हूँ अपनी नीड के अनुसार, ठीक है, अपनी रिक्वायरमेंट के अनुसार। मैं चाहता हूँ कि इतना बड़े एरिया में व्यू पोर्ट ना आए तो थ्री डी व्यू पोर्ट को मैं हटाकर यहाँ पर टाइमलाइन बना सकता हूँ इतनी बड़ी, और जो टाइमलाइन है उसको एक्सपेंड करके मैं यहाँ पर व्यू पोर्ट बना सकता हूँ, ठीक है। वेरी सिंपल। तो इसको हम वापस वही कर देते हैं जो ये था, ठीक है। इनको वन बाई वन आगे चल के समझेंगे भी, अभी हम सिर्फ व्यू पोर्ट को कस्टमाइज़ करना देख रहे हैं। एंड दोस्तों इसमें Blender में आपको डेडिकेटेड विंडो मिलती है हर डेडिकेटेड टास्क के लिए। जैसे अभी हम लेआउट टैब में है, मॉडलिंग के लिए आपको अलग विंडो मिलती है, वैसे मॉडलिंग एंड लेआउट सेम ही है। एंड स्कल्पटिंग के लिए अलग विंडो मिलती है, यहाँ पर हम स्कल्पटिंग करते हैं, UV editing, texture paint, shading, animation, rendering, compositing, geometry node, scripting. And यहाँ पर प्लस पे क्लिक करके आप और भी बना सकते हैं। टू डी के लिए बनाना है, टू डी एनिमेशन के लिए मैं यहाँ से क्रिएट कर लेता हूँ, ठीक है। तो यहाँ पे आप जितनी चाहे उतनी बना सकते हैं। एंड दोस्तों फाइल में जाकर आपको यहाँ पर सेव का ऑप्शन मिलता है अपना प्रोजेक्ट सेव करने के लिए, एंड कंट्रोल एस भी यूज़ कर सकते हैं। अब देखते हैं basic navigation and shortcut. So आपको ये व्यू पोर्ट तो दिख रहा है, बट अगर मैं लेफ्ट क्लिक करता हूँ किसी पर भी तो मैं लेफ्ट क्लिक से मूव नहीं कर पा रहा। मैं इसको सिलेक्ट कर पा रहा हूँ लेकिन मैं मूव नहीं कर पा रहा, मैं इस व्यू पोर्ट में चारों तरफ घूम नहीं पा रहा। लेफ्ट क्लिक्स में मैं करता हूँ तो मुझे ये बॉक्स दिख रहा है और राइट क्लिक करता हूँ तो मुझे ये ऑप्शन दिख रहे हैं, ठीक है, बट मैं मूव नहीं कर पा रहा, ठीक है। मूव करने के लिए आपको यूज़ करना पड़ेगा इस टूल को। ये जो गोल सर्कल में आपको दिख रहा होगा जिसमें आपको एक्स वाई जेड नाम से डायरेक्शन दिख रही होंगी, इस पर अगर हम लेफ्ट क्लिक करते हैं, लेफ्ट क्लिक से अगर हम मूव करते हैं तो हम अपने व्यू पोर्ट में चारों तरफ घूम पाएंगे, ऊपर नीचे, एक्स डायरेक्शन, वाई डायरेक्शन। इस व्यू पोर्ट में मूव करने के लिए हम इसको यूज़ करते हैं, ठीक है। किसी डायरेक्शन में फ्रंट से देखना है, जैसे अगर मैं इसमें जाता हूँ, अगर मैं ऐसे अपने Mouse को घुमाता हूँ तो ये चारों तरफ घूमेगा जिस डायरेक्शन में घुमाना है, और अगर मैं एक्स पर क्लिक करता हूँ तो एक्स में फ्रंट एक्स डायरेक्शन में ले जाएगा हमें, ठीक है। वाई में करता हूँ तो वाई में, और यहाँ पर आपको हर डायरेक्शन का नाम दिखेगा। ये फ्रंट फ्रंट ऑर्थोग्राफिक है, यानी फ्रंट डायरेक्शन है। इसमें मैं करता हूँ तो ये राइट है, ठीक है, ये है बैक, एंड जेड में करता हूँ टॉप व्यू है, ठीक है, एंड माइनस जेड में जाते हैं हम तो ये बॉटम हो गया, ठीक है। तो इस टाइप से है और इसको आप shortcut की से भी कर सकते हैं। वन होता है हमारा फ्रंट के लिए, थ्री होता है राइट के लिए, सेवन होता है टॉप के लिए एंड नाइन होता है बॉटम के लिए। सो अभी मैं फ्रंट डायरेक्शन में आ जाता हूँ जो कि है नेगेटिव वाई, ठीक है। तो ये हो गया हमारा मूव करना व्यू पोर्ट में। और अब मैं चाहता हूँ कि मैं इस ऑब्जेक्ट पर जूम करना चाहता हूँ, तो जूम करने के लिए हम Mouse का जो स्क्रॉल व्हील होता है उसको यूज़ कर सकते हैं हम जूम करने के लिए, ठीक है। बट ये जो Mouse व्हील है ये स्नैप होता है, देखिए एकदम से स्मूथ नहीं है। ये देखिए अभी यहाँ पर है और अगर मैं अगला घुमाता हूँ तो ये इतना बड़ा, ये स्नैपिंग हो रही है इसमें कुछ टाइप की। तो इसको स्मूथ करने के लिए यहाँ पर हमें एक आइकन दिखता है zoom in and zoom out of the view. इस पर हम लेफ्ट क्लिक करते हैं तो हम smoothly zoom in and zoom out कर सकते हैं। मान लीजिए अगर हमारा व्यू इसमें है तो हम जूम इन जूम आउट करना चाहते हैं तो कुछ इस तरीके से एंड जूम इन इस तरीके से, ठीक है। ये हो गया जूम इन और जूम आउट करने के लिए। सो अब आप देखेंगे कि हमारा जो क्यूब है वो काफ़ी कोने में चला गया है, ठीक है, क्यूब एंड बाकी सब कुछ। और अगर हम इस पर zoom in and zoom out कर रहे हैं तब भी ये सेंटर में नहीं आ रहा और इसकी मदद से भी ये सेंटर में नहीं आ रहा। तो हमें इस व्यू को अपने को सेंटर में लाना पड़ेगा। उसके लिए हम यूज़ करते हैं ये हैंड टूल का, मूव द व्यू. इस पर अगर हम लेफ्ट क्लिक करेंगे तो इससे हम अपना व्यू कंट्रोल कर सकते हैं, इसको हम सेंटर में ला सकते हैं। सो, ये हो गया लेफ्ट राइट मूव करने के लिए, ठीक है। ये हो गया zoom in and zoom out करने के लिए और ये हो गया व्यू पोर्ट में मूव करने के लिए। तो बार बार आप दोस्तों इस पर तो क्लिक नहीं करेंगे, इसके लिए मैं आपको शॉर्ट की बता देता हूँ। इसकी जो शॉर्ट की है, कंट्रोल दबाकर अगर आप मिडल Mouse बटन दबाते हैं तो ये zoom in and zoom out होगा, ठीक है। ये वाला जो बटन है इसका, इसकी शॉर्ट की है zoom in and zoom out करने की, कंट्रोल और मिडल Mouse बटन, ठीक है। एंड जो आपको हैंड टूल दिख रहा है, ठीक है, जिससे हम ऐसे इधर उधर मूव करते हैं, इसकी शॉर्ट की है शिफ्ट और मिडल Mouse बटन। शिफ्ट और मिडल Mouse बटन से हम इसको इधर उधर मूव कर सकते हैं। और जो ये वाला बटन जो काम करता है, इसकी शॉर्ट की है दोस्तों मिडल Mouse बटन। आप सिंपल मिडल Mouse बटन को दबाकर इसमें व्यू पोर्ट में चारों तरफ मूव कर सकते हैं, ठीक है। अगर मान लीजिए किसी किसी का मिडल Mouse बटन वर्क नहीं करता है या उनको प्रॉब्लम होती है मिडल Mouse बटन यूज़ करने में, सो वो एक सेटिंग को यूज़ कर सकते हैं। हमें सिंपली जाना है एडिट में, ठीक है। इसके बारे में मैं आपको आगे बता दूंगा प्रेफरेंसेस के बारे में। सिंपल आपको प्रेफरेंसेस में जाना है। प्रेफरेंसेस में जाने के बाद आपको इनपुट में जाना है। इनपुट में आपको ये ऑप्शन इनेबल कर, कर लेना है, एमुलेट थ्री बटन Mouse. सो इसको इनेबल करने के बाद होगा क्या, जो भी काम आप मिडल Mouse से कर, करना चाहते थे उसके लिए हम ऑल्ट दबाकर लेफ्ट Mouse बटन दबा सकते हैं, ठीक है। इसको ध्यान से नोट कर लीजिए दोस्तों कि मिडल Mouse की जगह अब हमें ऑल्ट और लेफ्ट Mouse बटन दबाना है, जिसका मिडल Mouse वर्क नहीं करता। वैसे मैं अभी यही वाली सेटिंग यूज़ करता हूँ, ठीक है। ये करने के बाद हम यहाँ पर आके सेव कर देंगे। वैसे ऑटो सेव ऑन है, ठीक है, तो इसको कट कर देंगे हम। होगा क्या, जो मैंने आपको shortcut बताए थे कि जूम इन और जूम आउट करने के लिए आपको कंट्रोल एंड मिडल Mouse दबाना था, उसके लिए हम करेंगे क्या, कंट्रोल दबाकर ऑल्ट और लेफ्ट क्लिक दबाएंगे, ठीक है। ऑल्ट और लेफ्ट क्लिक हमारा मिडिल Mouse बटन का काम करेगा एंड कंट्रोल हमें दबाना ही था, तो कंट्रोल ऑल्ट और लेफ्ट क्लिक से हम zoom in and zoom out करेंगे, ठीक है। जो मिडिल Mouse हम यूज़ कर रहे थे ऐसे मूव होने के लिए, उसकी जगह हम यूज़ करेंगे ऑल्ट और लेफ्ट क्लिक। ऑल्ट और लेफ्ट क्लिक से ऐसे मूव करेंगे हम। एंड जो हम शिफ्ट और मिडिल Mouse दबाकर ऐसे मूव कर रहे थे, उसकी जगह हम shift alt and left click दबाएंगे, ठीक है। ठीक है। सो दोस्तों आपको करना क्या है कि आपको प्रैक्टिस करनी है सभी शॉर्ट कीज़ की, ठीक है। शॉर्ट की आपको डेस्कटॉप पर आपको दिख रही होंगी और मैंने आपको स्टार्टिंग में मैंने वीडियो के चलते चलते भी आपको दिखाई थी, ठीक है। तो इसको आपको प्रैक्टिस करना है और मैं आपको सजेस्ट करूँगा कि एडिट में जाके जो प्रेफरेंसेस में हमने emulate 3 button mouse enable किया था, इसी को आप यूज़ करें, ठीक है। मिडिल Mouse को यूज़ ना करें क्योंकि ये वाला जो तरीका है ये काफ़ी ईजी है और आपका जो वर्क फ्लो है उसमें काफ़ी अच्छे से स्पीड देगा आपके काम को, ठीक है। आ, मेरे को स्टार्टिंग में दिक्कत हुई थी बट अब प्रैक्टिस हो चुकी है। मैं भी यही बटन यूज़ करता हूँ zoom in and zoom out के लिए एंड मूव करने के लिए। सो, और दोस्तों इस वीडियो में हमने व्यू पोर्ट को समझ लिया है, व्यू पोर्ट को कस्टमाइज़ कैसे करना है, ठीक है। व्यू पोर्ट में move, rotate, scale, zoom in, zoom out कैसे करना है, ठीक है, ये सब हमने इस वीडियो में समझ लिया है। नेक्स्ट वीडियो में हम मैश के बारे में समझेंगे, मैश को एडिट मोड समझेंगे और ऑब्जेक्ट मोड समझेंगे, ठीक है। सो इस वीडियो को लाइक नहीं किया तो दोस्तों लाइक कर दो, चैनल को सब्सक्राइब कर लो, ये पूरी सीरीज़ चल रही है। और आपको जो भी डाउट आता है वो आप नीचे कमेंट सेक्शन में पूछिएगा, ठीक है। हम अगर इजी हुआ तो मैं इसका आपको रिप्लाई कर दूंगा, या फिर हम एक डाउट सेशन की वीडियो रख के उसमें उस डाउट को सॉल्व करने की कोशिश करेंगे। एंड दोस्तों आप चाहें तो मुझे patreon पर सपोर्ट कर सकते हैं ताकि ऐसी मज़ेदार और इन्फॉर्मेटिव वीडियो मैं कंटिन्यूस बनाता रहूँ, ठीक है। आपका सपोर्ट बहुत ही वैल्यूएबल है मेरे लिए, तो प्लीज़ आप patreon चेकआउट कीजिए, लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगी एंड मुझे सपोर्ट कीजिए। मिलते हैं आपसे अगली वीडियो में।